नमस्कार, मैं हूं पीयूष शर्मा और आप देख रहे हैं next nine news nation. अब बात करते हैं राज्यसभा चुनावों की। राज्यसभा की सत्तावन सीटों पर चुनाव होने जा रहे हैं, मगर congress के लिए उम्मीदवार का चयन एक चुनौती बना हुआ है, क्योंकि सीटें कम हैं और दावेदारों की लंबी लाइन लगी हुई है। हालत यह है कि कई दिनों के मंथन और बैठक के दौरान के बावजूद प्रत्याशियों के नाम की फाइनल नहीं हो पा रहे हैं। शनिवार रात दिल्ली में congress के अध्यक्ष Sonia Gandhi के दस जनपथ स्थित आवास पर बैठकों का लंबा सिलसिला चलता रहा। यहां सहयोगी दलों के नेता भी चर्चा करने पहुंचे। सबसे पहले झारखंड के मुक्ति मोर्चा के अध्यक्ष और मुख्यमंत्री hemantsoren congress अध्यक्ष Sonia Gandhi से मुलाकात करने पहुंचे। वे यहां काफी देर तक बैठक में शामिल हुए। दोनों नेताओं के बीच राज्यसभा की सीट को लेकर चर्चा हुई। माना जा रहा है कि अगर झारखंड मुक्ति मोर्चा सहमत हुआ तो congress को एक सीट मिल सकती है। हालांकि सूत्रों की माने तो झारखंड मुक्ति मोर्चा राज्य की एकमात्र सीट पर खुद को दावेदारी कर रहा है। सीएम hemantsoren चाहते हैं कि उनकी पार्टी से उम्मीदवार हो और congress हमारा समर्थन करे। बता दें कि झारखंड में राज्यसभा के लिए झारखंड मुक्ति मोर्चा और congress में बात नहीं बन पा रही है। इससे पहले रांची में hemantsoren ने झारखंड मुक्ति मोर्चा विधायकों के साथ बैठक की और अपना प्रत्याशी उतारने की तैयारी कर दी। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने विधायक दल की बैठक में राज्यसभा के उम्मीदवार की घोषणा के लिए शिबू सोरेन को अधिकृत किया है। झारखंड मुक्ति मोर्चा समझौता करने के मूड में नहीं है। सूत्रों के मुताबिक झारखंड मुक्ति मोर्चा अपना उम्मीदवार उतारने पर जोर दे रहा है, जबकि congress और राजद की कोशिश है कि किसी आम उम्मीदवार को टिकट दिया जाए। झारखंड मुक्ति मोर्चा सूत्रों के मुताबिक पार्टी में दो तीन उम्मीदवारों के नाम चल रहे हैं, लेकिन सबसे मजबूत दावेदार झारखंड मुक्ति मोर्चा के महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य को माना जा रहा है। congress के ग्यारह प्रत्याशी चुनाव जीत सकते हैं। बताते चले कि राज्यसभा की सत्तावन सीटों से congress की नौ सीटों पर जीत पक्की मानी जा रही है। अगर सहयोगी दल का साथ मिला तो यह आंकड़ा ग्यारह पहुंच सकता है। फिलहाल उम्मीदवारों के नाम तय करने के लिए congress अध्यक्ष Sonia Gandhi के आवास पर बैठक चल रही है। इस बैठक में पार्टी महासचिव के सी वेणुगोपाल भी मौजूद हैं। वहीं कहा जा रहा है कि हरियाणा congress में भी राज्यसभा जाने के लिए नेताओं की कतार लगी है। पार्टी नेता कुमारी शैलजा, राजीव शुक्ला, रणदीप सुरजेवाला, आनंद शर्मा देवदार और इन सब भी इन सब में से ही और भी काफी उम्मीदवार दावेदार हैं। इनमें से किसी एक को उम्मीदवार बनाया जा सकता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप देखिए next nine news nation.